कई बार हमारे पास ऐसी situation होती है जहां पर हमको data के अंदर से duplicate entry के साथ original entry भी remove करनी होती है तो data के अंदर से duplicate entry को remove करना बहुत ज़्यादा आसान है ऐसे ही इस tutorial के अंदर हम जानेंगे कि duplicate entry के साथ साथ original entry को कैसे delete किया जाता है जैसे ये data है हमारे पास इस data के अंदर हमारे पास कुछ नाम है इनके अंदर हम देख सकते हैं कि कुछ जो नाम है हमारे पास वो एक से ज़्यादा बार है जैसे नेना हमारे पास तीन बार है, एंजल दो बार है और रोमा भी दो बार है अब यहाँ पर हम duplicate entry के साथ original entry भी हटाएंगे इसके लिए हम एक simple सा formula यूज करेंगे formula है equal if bracket count if bracket अब जिस range के अंदर हमारा data है उसको हम select करेंगे अब data हमारे पास बहुत ज़्यादा बड़ा होगा तो यहाँ पर click करके हम simply पूरी range को ही select कर लेंगे कॉमा लगाएंगे, अब जहां से हमारी पहली entry शुरू है उस cell को हम select करेंगे bracket close करेंगे, type करेंगे equal 1, लगाएंगे इसके बाद हम type करेंगे 1, 0 और bracket को close कर देंगे enter प्रेस करेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमने formula लगाया है उसका result आया है 1, तो जिस भी cell के अंदर हमारी entry unique होगी उसके सामने 1 आयेगा और जो entry repeat हो रही होंगी उनका result 0 हमको show होगा इसको हम नीचे drag करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो entry हमारी repeat हो रही है उनके आगे 0 आया है, बाकी के आगे 1 है, अब data को हम select करेंगे Ctrl-Shift-L प्रेस करेंगे, यहाँ पर हमारे faders on हो जाएंगे अब जहाँ पर हमने formula लगाया है, उस वाले fader को हम open करेंगे यहाँ पर select all को untick करेंगे, और 0 वाली entry को हम select करेंगे ओके के उपर click करेंगे, अब जो entries हमारी एक से ज़्यादा बार आ रही थी जिनके आगे 0 आया था, खाली वो entries हमको show होंगी, इनको यहाँ से हम simply select कर लेंगे और delete कर देंगे Ctrl-Shift-L बापस से प्रेस करेंगे, filter हमारे हट जाएंगे और जो data हमारा unique है, वो हमको show होने लगेगा तो इस तरीके से हम अपने data के अंदर से duplicate entry के साथ साथ original entry भी remove कर सकते हैं I hope video आपके लिए helpful होगी, मिलते हैं किसी और video के अंदर, thanks for watching